omshanti. आज थर्ड जनवरी ट्वेंटी फोर की बाबा की साकार मुरली है और बाबा ने हम बच्चों को कहा है, संगम पर पावन बनना ही। बाबा ने कहा ये है तुम्हारा मुख्य पुरुषार्थ। तो बाप का नाम वाला हम बच्चे तब कर सकेंगे जब हम संपूर्ण पवित्र बनेंगे, संपूर्ण मीठा बनेंगे, जैसे देवी देवता। हम सभी का ये पुरुषार्थ तो मुख्य है ही कि हमें पावन बनना है, संपूर्ण पवित्र बनना है। तो जैसे फरिश्ता सो देवता बनना, ये हम सभी का लक्ष्य है। तो ऐसे बाबा ने कहा, बाप का बनकर बाप का नाम वाला करो, संपूर्ण पवित्र बनना है। और फिर संगम पर जो बाबा ने दूसरी मुख्य बात हम बच्चों को कही कि संगम पर हम बच्चे एक ही फिक्र रहती है हम बच्चों को कि हमें सतयुग में जाने का पुरुषार्थ करना है। तो यहाँ हम खुशी खुशी शरीर छोड़ने का पुरुषार्थ करते हैं। तो ये पुराना वस्त्र उतार नया लेना, बाबा कहते हैं वो भी खुशी खुशी, ये हमारा पुरुषार्थ रहता है, इसी का ही फिक्र लगा रहना चाहिए ना। तो बाबा ने कहा अपनी दिल से पूछना है कि हम बाबा को कितना याद करते हैं। हम बाप की याद में जितना रहेंगे उतना ही बाबा ने कहा है खुशी से शरीर छोड़ेंगे। तो सुनेंगे बाबा के महावाक्य, मीठे बच्चे बाप का बनकर बाप का नाम वाला करो। नाम वाला होगा संपूर्ण पवित्र बनने से, तुम्हें संपूर्ण मीठा भी बनना है। प्रश्न है, संगम युग पर तुम बच्चों को कौन सी एक फिक्र है जो सतयुग में नहीं होगी? उत्तर, संगम पर तुम्हें पावन बनने की ही फिक्र है। बाप ने तुम्हें और सब बातों से बेफिक्र बना दिया है। तुम पुरुषार्थ करते हो कि यह पुराना शरीर खुशी खुशी से छूटे। तुम जानते हो पुराना वस्त्र उतार नया लेंगे। हर एक बच्चे को अपनी दिल से पूछना है कि हमें कितनी खुशी रहती है, हम बाप को कितना याद करते हैं, है ना। क्योंकि बाबा कहते हैं लंबे काल का अभ्यास, तो जो लंबे समय से अभ्यास किया है वही अंतमति सो गति होती है। तो अभी हमें ये फिक्र रहता है हम बच्चों को कि हमें पावन बनना है और बाबा की याद में सदा खुश रहना है। तभी बाबा ने कहा अंत में तुम्हें शरीर छोड़ने की खुशी रहेगी, खुशी खुशी शरीर छोड़ेंगे ना। तो ऐसे बाबा ने कहा अपने दिल से पूछो, हर एक बच्चे को अपने दिल से पूछना है हम बाबा को कितना याद करते हैं और कितना सारा दिन खुशी में रहते हैं। हम्म, रहते हैं खुशी में या बीच बीच में फिक्र होती है? बाबा ने कहा केवल संगम पर एक ही तुम्हारा काम है, पावन बनने की तुम्हें फिक्र होनी चाहिए, बाकी और सब बातों से बेफिक्र बाबा ने बना दिया है। तो देखना है इतने बेफिक्र बने हैं, इतनी खुशी रहती है, बाबा को इतना याद करते हैं। omshanti. मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों को रूहानी बाप समझाते हैं, पढ़ाते भी हैं, समझाते भी हैं। पढ़ाते हैं रचता और रचना के आदि मध्य अंत का राज, और समझाते हैं सर्वगुण संपन्न बनो, दैवी गुण धारण करो। याद करते करते तुम सतो प्रधान बन जाएंगे। तुम जानते हो इस समय यह तमो प्रधान सृष्टि है। सतो प्रधान सृष्टि थी जो अब पांच हजार वर्ष में तमो प्रधान बनी है। यह है पुरानी दुनिया। सबके लिए कहेंगे ना, यह नई दुनिया में थे या शांति धाम में थे। बाप रूहों को ही बैठ समझाते हैं, हे रूहानी बच्चे तुम्हें सतो प्रधान जरूर बनना है, बाप से वर्षा जरूर लेना है, मुझ अपने बाप को याद जरूर करना है। लौकिक बच्चे भी याद करते हैं, लौकिक में भी बच्चे अपने पिता को याद करते हैं और उनको अपने वर्षे का भी पता होता है कि हम वर्षे के हकदार हैं। तो बाबा कहते हैं ऐसे लौकिक में भी बच्चे याद करते हैं। जितना बड़े होते जाते हैं हद का वर्षा पाने के हकदार होते जाते हैं। हम्म? जितना जल बड़े होते जाते हैं तो वर्षे के हकदार भी बनते जाते हैं, होता है ना ऐसे दुनिया में। तो बाबा कहते हैं तुम हो बेहद के बाप के बच्चे, बाप से बेहद का वर्षा लेना है। अभी भक्ति आदि करने की दरकार नहीं है। यह तो बच्चे समझ गए हैं, यह यूनिवर्सिटी है, सब मनुष्य मात्र को पढ़ना है, बेहद की बुद्धि धारण करनी है। अभी यह पुरानी दुनिया चेंज होनी है। जो अब तमो प्रधान है वह सतो प्रधान होंगे। बच्चे जानते हैं इस समय हम बेहद के बाप से बेहद सुख का वर्षा पा रहे हैं, है ना।
तो अभी हम इस यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, जो बाबा ने कहा अब तमो प्रधान से सतो प्रधान बन रहे हैं। तो बाबा ने कहा जो अभी तमो प्रधान है वह फिर सतो प्रधान होंगे। तो अभी इस समय बाबा कहते हैं बेहद के बाप से बेहद का वर्षा तुम बच्चे पा रहे हो। अब हमें एक रूहानी बाप की ही मत पर चलना है। इस रूहानी याद की यात्रा से ही तुम्हारी आत्मा सतो प्रधान हो जाती है, फिर सतो प्रधान दुनिया में जाना है। तुम्हारी समझ में आता है कि हम ब्राह्मण हैं, हम बाप के बने हैं, पढ़ाई पढ़ रहे हैं और पढ़ने को ही ज्ञान कहा जाता है। भक्ति अलग है। तुम ब्राह्मणों को बाप ज्ञान सुनाते हैं और कोई को इस ज्ञान का पता नहीं है ना। कल की मुरली में भी बाबा ने कहा था कि ज्ञान सुनाने वाला केवल एक वो शिव परमात्मा है, बाकी कोई भी मनुष्य ज्ञान का सागर उसको नहीं कह सकते और ज्ञानवान नहीं है, चाहे वो कोई धर्म पिता हो या कोई साधु संन्यासी या शास्त्र आदि कंठ करते हो, क्योंकि बाबा कहते हैं ज्ञान तो केवल एक परमात्मा देते हैं। तो बाबा कहते हैं अभी तुम पढ़ाई पढ़ रहे हो और पढ़ने, इस पढ़ाई को पढ़ना इसी को ज्ञान कहा जाता है, भक्ति अलग है। वह यह नहीं जानते कि ज्ञान सागर बाप जो टीचर भी है वह कैसे पढ़ाते हैं। बाबा टॉपिक्स तो बहुत समझाते रहते हैं। नंबर वन बात है बाप का बनकर बाप का नाम बाला करना, है ना। हर टीचर को होना रहता है, उसके स्टूडेंट स्टूडेंट भी टीचर का नाम बाला करते हैं और बच्चा भी बाप का नाम बाला करता है। जब अच्छी रीति पढ़ाई पढ़ते हैं, हाँ, कुछ बन जाते हैं तो नाम बाला करते हैं। बाबा कहते हैं तुम्हें भी ऐसे नंबर वन बात है कि बाबा का बन गए तो बाबा का नाम बाला करना है। तो वो कैसे करेंगे? बाबा ने बताया हम बच्चों को संपूर्ण पवित्र बनना है, संपूर्ण पवित्र ना, तो संपूर्ण मीठा भी बनना है। यह है ही ईश्वरीय विद्या, भगवान बैठ पढ़ाते हैं। उस ऊंचे से ऊंचे बाप को याद करना है, है सेकंड की बात। अपने को आत्मा समझो। तुम जानते हो हम आत्माएं शांति धाम में निवास करती हैं, फिर यहाँ आती हैं पाठ बजाने, पुनर्जन्म में आते ही रहते हैं। नंबरवार चौरासी जन्मों का पाठ हमने अब पूरा किया है। इस पढ़ाई को भी समझना है, पाठ को भी समझना है ना। तो चौरासी के पाठ को हमें समझना है। जैसे जैसे बाबा बताते हैं वैसे वैसे मुरली में हमारी बुद्धि वो सुनते सुनते वो पॉइंट्स की तरफ जानी चाहिए, बुद्धि चलनी चाहिए। तो ऐसे अपने चौरासी जन्मों को भी समझना है। बाबा ने कहा ऐसे नंबरवार चौरासी जन्मों का पाठ हमने पूरा किया है। आत्मा आती है परम धाम से पाठ बजाने और फिर वहां से चौरासी जन्मों का पाठ नंबरवार पूरा करती है। तो इस पढ़ाई को भी समझना है, पाठ को भी समझना है। ड्रामा का राज भी बुद्धि में है। जानते हो यह हमारा अंतिम जन्म है, इसमें बाप मिला है। जब चौरासी जन्म पूरे करते हैं तो पुरानी दुनिया बदलती है। तुम इस बेहद के ड्रामा को, चौरासी जन्मों को और इस पढ़ाई को जानते हो। चौरासी जन्म लेते लेते अब पिछाड़ी में आकर ठहरे हो। अभी पढ़ रहे हो, फिर नई दुनिया में जाएंगे। नए नए आते रहते हैं, कुछ ना कुछ निश्चय होता रहता है। कोई तो इस पढ़ाई में लग जाते हैं, बुद्धि में है हम सतो प्रधान पवित्र बन रहे हैं। हम पवित्र बनते बनते उन्नति को पाते रहेंगे। हम्म तो बाबा ने कहा ये है चौरासी जन्मों का चक्र हर आत्मा का। और अभी ये अंतिम में हम पढ़ाई पढ़ रहे हैं, फिर से ये आदि मध्य अंत को हम जानते हैं। तो कई बच्चे नए आते हैं, कई पुराने होते हैं, आते रहते हैं, जाते रहते हैं। बाबा ने कहा जब आते हैं तो कुछ ना कुछ फिर निश्चय होता रहता है ना। हर बार चीज में टाइम लगती है और ग्रेजुअली इस ज्ञान को, इस नॉलेज को हम अंडरस्टैंड करते हैं ना। तो कुछ ना कुछ फिर धीरे धीरे जितना जितना समझते जाते हैं तो जैसे निश्चय होता रहता है। तो बाबा ने कहा कोई तो फिर बहुत अच्छे से पढ़ाई में लग जाते हैं और कोई तो फिर पढ़ते नहीं है ना। तो बुद्धि में है हम सतो प्रधान पवित्र बन रहे हैं, हम पवित्र बनते बनते फिर उन्नति को पाते रहेंगे। बाबा ने समझाया है तुम जितना याद करते हो तुम्हारी आत्मा पवित्र बन जाती है। बच्चों की बुद्धि में सारा ड्रामा बैठा हुआ है। यह भी जानते हो कि इस दुनिया का तुम सब कुछ छोड़कर आए हो। जो इन आंखों से देखते हैं वह देखने का है नहीं। यह सब खत्म हो जाने वाला है। अब तुम्हारा अंतिम जन्म है और कोई भी इस बेहद के ड्रामा को नहीं जानते हैं। तुम अभी सारे चक्र को जानते हो। बाप आए हैं अब तुम्हें तमो प्रधान से सतो प्रधान बनाने, है ना। तो ये बाबा कहते तुम्हारा अंतिम जन्म है, अभी कुछ बाकी है देखने का दुनिया में। बाबा कहते हैं अब तो ये दुनिया खत्म होने वाली है।
नई दुनिया आने वाली है, तो तुम्हें इस दुनिया में रहते हुए भी यहाँ देखने का कोई शौक नहीं होना चाहिए, है ना। तो अब तुम्हें तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है। जैसे वह इम्तिहान बारह मास के बाद होता है, तुम्हारी याद की यात्रा भी अभी पूरी नहीं हुई है। बहुत कुछ याद रहता है, फिर पक्का होता जाएगा तो कुछ भी याद नहीं आएगा। एकदम आत्मा अशरीरी आई, अशरीरी जाना है, है ना। तो ऐसे बाबा ने कहा धीरे धीरे सब पक्का होता जाएगा, फिर पुरानी बातें कुछ याद नहीं आएंगी और धीरे धीरे जितना हम पावन बनते जाएंगे, सतो प्रधान बनते जाएंगे, तो ऐसे बाबा ने कहा पुरानी बातें याद नहीं आएंगी और फिर आत्मा एकदम आत्मा अशरीरी जैसे आई थी, फिर ऐसे बाबा ने कहा अशरीरी जाना भी है। तुम सारे सृष्टि के मनुष्य मात्र के पार्ट को जानते हो, बहुत मनुष्य बढ़ते जाते हैं, करोड़ों हो गए हैं। सतयुग में तो हम बहुत थोड़े हैं। पुनर्जन्म लेते लेते और धर्मों के मठ पंथ टाल टालियां बढ़ते बढ़ते झाड़ बहुत बड़ा हो गया है। आदि सनातन देवी देवता धर्म ही प्रायलोप हो गया है, है ना। ऐसे पुनर्जन्म लेते लेते सतयुग में तो कितने बाबा ने कहा कम होते हैं पॉपुलेशन, नौ लाख फिर तैतीस करोड़, फिर धीरे धीरे वृद्धि को पाते जाते हैं द्वापर से, फिर ये और और धर्म जो आते जाते हैं, तो उसमें बाबा ने कहा जैसे और मठ पंथ टाल टालियां ये बढ़ते ही जाते हैं, है ना। अभी कितने धर्म हो गए, कितने अनगिनत, है ना। तो ऐसे ये बढ़ते ही जाते हैं और वृद्धि को पाते रहते हैं। तो अभी कितनी पॉपुलेशन हो गई है। तो ऐसे बाबा कहते हैं ये आदि सनातन देवी देवता धर्म फिर क्या होता है, प्रायलोप हो जाता है ना। तो ये अभी प्रायलोप हो गया क्योंकि इतने इतने धर्म आ गए, तो इतने धर्म आ गए तो वो जो फाउंडेशन था वो प्रायलोप हो गया, गुम हो जाता है। तो हम ही देवी देवता धर्म में थे, सतो प्रधान थे, अब वह धर्म ही तमो प्रधान हो गया है। अब फिर सतो प्रधान बनना है और बनने के लिए ही हम पढ़ रहे हैं ना। तो ये आत्मा के ऊपर है। आत्मा जन्म लेते लेते तमो प्रधान बनती जाती है, तो जितना जैसे आत्मा तमो प्रधान बनती है तो ऐसे फिर सृष्टि भी तमो प्रधान बनती जाती है, है ना। और अगर आत्मा सतो प्रधान तो सृष्टि भी सतो प्रधान होती है। तो बाबा ने कहा ये तमो प्रधान अब हो गया है झाड़, तो अब फिर से सतो प्रधान बनना है। इसीलिए अब बनाने के लिए हम फिर से पढ़ रहे हैं। तो जितना पढ़ेंगे पढ़ाएंगे उतना बहुतों का कल्याण होगा। बहुत प्यार से समझाना है। एरोप्लेन से पर्चे गिराने हैं, उसमें भी यही समझाना है कि तुम जन जन्मांतर भक्ति करते आए हो, गीता पढ़ना भी भक्ति है। ऐसे नहीं गीता पढ़ने से कोई मनुष्य से देवता बनेंगे। ड्रामा अनुसार जब बाप आते हैं तभी आकर युक्ति बताते हैं सतो प्रधान बनने की, फिर सतो प्रधान पद मिल जाता है ना। तो बाबा हमें सतो प्रधान देवी देवता ये बनने की युक्ति बता रहे हैं। इसीलिए बाबा कहते हैं बार बार बाबा को याद करना है, वर्षे को याद करना है, पढ़ाई पर अटेंशन देना है। तो फिर बाबा ने कहा फिर तुम सतो प्रधान बन जाएंगे, फिर तुम्हें पद भी मिल जाता है। तुम जानते हो इस पढ़ाई से हम यह बनने वाले हैं। यह है ईश्वरीय पाठशाला। भगवान पढ़ाकर तुमको नर से नारायण बनाते हैं। हम सतो प्रधान थे तो स्वर्ग था, तमो प्रधान बने तो नर्क है, फिर चक्र को फिरना है। बाप ही आकर मनुष्य से देवता विश्व का मालिक बनाने का पुरुषार्थ कराते हैं, है ना। चक्र फिर रहा है। बाबा ने कहा आत्मा सतो प्रधान थी तो स्वर्ग था ना, आत्मा तमो प्रधान हो गई तो नर्क बन गया, यही स्वर्ग नर्क बन गया। फिर से बाबा ने कहा ये चक्र फिर रहा है और अभी तुम ये अंत में आके खड़े हो और अब फिर से भगवान बाबा तुम्हें देवता विश्व का मालिक बना रहे हैं और तुम पुरुषार्थ करते हो ना। चक्र है तो बाप को याद करना है और दैवी गुण धारण करने। तो पुरुषार्थ क्या करना है? बाबा को याद करना है और दिव्य गुण दैवी गुणों को धारण करना है। हम्म, देखेंगे हम सभी बाबा की याद में बैठे, बाबा को याद करना है, इसका बहुत अभ्यास करते जाना है, बढ़ाते जाना है। तो लड़ना झगड़ना नहीं है, देवताएं कभी लड़ते झगड़ते नहीं, तुमको भी वही बनना है। तुम ही ऐसे सर्वगुण संपन्न थे, फिर बनना है श्रीमत पर। देवी देवता कभी लड़ते झगड़ते हैं? कभी लड़ते झगड़ते नहीं है। जो शास्त्रों में बताया ऐसा नहीं होता। देवी देवताएं और असुर, बाबा कहते जब देवी देवता है तो असुर हो नहीं सकते, और जब असुर है तो देवी देवता नहीं हो सकते। तो ऐसे बाबा ने कहा देवी देवताओं जैसा तुम्हें बनना है, सर्वगुण संपन्न ना, किस पर? श्रीमत पर चलकर। अपने से पूछना पड़े कि हमको कहाँ तक खुशी है। हम्म, अभी सभी अपने मन से पूछेंगे हम कितना खुश रहते हैं, हम्म, क्या देवी देवताओं की तरह खुश रहते हैं हमेशा? देवी देवताओं को देखो कितना चेहरे पे वो मधुर मुस्कान होती है, सदा ऐसे खुशी में हम रहते, इतनी खुशी। तो बाबा ने कहा कहाँ तक निश्चय है, यह तो सारा दिन याद रहना चाहिए, परंतु माया ऐसी है जो भुला देती है। तुम जानते हो बाप के साथ हम विश्व के खिदमतगार हैं। आगे तुम हद की पढ़ाई पढ़ते थे, अब बेहद की पढ़ाई बेहद के बाप द्वारा पढ़ते हो। यह पुराना शरीर है जो अपने समय पर छूटने का है, आपे ही ना छूटे, हम खुशी से इस शरीर को छोड़े। Very important point. बाबा ने कहा ये पुराना शरीर है और अपने समय पर ये छूटेगा, है ना। सबका समय निश्चित है, आत्मा कब शरीर छोड़ेगी ये तो निश्चय ही है, निश्चित है। परंतु बाबा ने कहा ये आपे ही ना छूटे। कैसे छूटे? खुशी खुशी हम शरीर को छोड़े, है ना। आपे ही छूटना माना कि वो शरीर से अचानक जैसे हो गया, शरीर छोड़ दिया, तो उसमें हमारी क्या स्थिति रही क्या। पर हमारा पुरुषार्थ है कि हमें अपना शरीर खुशी खुशी छोड़ना है, फुल कॉन्शियसनेस से कि मैं आत्मा इस देह को छोड़ती हूँ, है ना। तो ऐसे बाबा ने कहा ये आपे ही ना छूटे, खुशी खुशी छूटे शरीर। हम इस छीछी शरीर को छोड़, पुरानी दुनिया को भी छोड़ खुशी से जाते हैं। तो जितना हम खुश रहेंगे तो शरीर भी खुशी से छोड़ेंगे। तो देखना है हम खुश रहते हैं, खुश नहीं रहेंगे तो शरीर भी खुशी से नहीं छोड़ते हैं। तो बाबा कई बार कहते हैं, तो ऐसे दुखी होकर शरीर छोड़ेंगे तो फिर कैसा जन्म मिलेगा ना। तो कोई बड़ा दिन होता है तो खुशी से नए कपड़े पहनते हैं ना। यहाँ तुम जानते हो हमको नई दुनिया में नया शरीर मिलेगा, हमको एक ही फुरना है पावन बनने का, और सब फिक्रातों से हम फारिग हो जाते हैं। हुए सभी, सब फिक्रातों से फारिग होना है, केवल एक फुरना लगा रहे, मुझे पावन बनना है, मुझे पावन बनना है, बाकी कोई फिक्र नहीं होनी चाहिए। बाबा ने कहा ना कि बाबा आपको सारी फिक्रातों से फारिग कर देते हैं, अभी कोई फिक्र रहनी नहीं चाहिए। बाबा खुद कहते हैं कि बाबा ने तो आपको फ्री कर दिया, पर क्या हम उसको बार बार ले लेते हैं फिक्रों को, टेंशन्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी? तो ये हमको देखना है हम कितना फ्री रहते हैं। भगवान तो बोझ लेने आया है, हम बार बार अपना बोझ उनसे ले लेते हैं, खुद ही अपने सिर पर बोझा ले लेते हैं। केवल मुझे पावन बनना है, यही फिक्र लगा रहे।
बाकी बाबा कहते हैं और सब फिक्रातों से हम फारिग हो जाते हैं। यह सब खलास हो जाना है, फिक्र काहे का रखे ना, किस बात की फिक्र रखनी है, ये सब तो खत्म होना है। बाबा ने बता दिया ना, मित्र संबंधी और धन दौलत प्रॉपर्टी सब कुछ खत्म होना है, खुद का शरीर भी खत्म होना है, तो किस बात की फिक्र रखें। आधा कल्प हम भक्ति मार्ग में फिक्र में रहे ना, ये करेंगे तो ये हो जाएगा, वो नहीं करेंगे तो वो हो जाएगा, कितना विस्तार है। और बाबा कहते फिर आधा कल्प कोई फिक्रात नहीं रहेगी। कितना सिंपल कर दिया, केवल बाबा को याद करो, बाकी किसी बात की फिक्र नहीं। बाकी थोड़ा समय है पावन बनने का, थोड़ा फिक्र है, फिर एक भी फिक्र नहीं रहेगा। यह सुख दुख का खेल है, सतयुग में है सुख, कलयुग में है दुख। बाबा ने समझाया है, तुम पूछ सकते हो सतयुग सुखधाम के रहवासी हो या कलयुग दुखधाम के। यह तुम नई नई बातें सुनाते हो, जरूर कहेंगे अब दुखधाम के वासी हैं। बहुत प्यार से पूछा जाता है, जो मनुष्य आपे ही समझे कि हम कहाँ के वासी हैं, है ना। ऐसे मनुष्यों से प्रश्न पूछना चाहिए बहुत प्यार से कि आप कहाँ के रहवासी हो, तो खुद की कॉन्शियस भी अलाउ नहीं करेगी उनकी ये कहने को कि हम सुखधाम में हैं। तो ऐसे फिर वो बहुत समझते हैं, यहाँ पे ही समझेंगे कि हाँ हम दुखधाम में हैं। कहेंगे इनके प्रश्न पूछने की युक्ति तो बहुत अच्छी है, बल कितना भी बड़ा आदमी हो, धनवान हो, परंतु है तो नर्कवासी ना। स्वर्ग तो नई दुनिया को कहा जाता है, अब कलयुग पुरानी दुनिया है। यह प्रश्न बहुत अच्छे हैं, सीढ़ी में भी क्लियर है, तुम सुखधाम में हो व दुखधाम में हो, यह हेल है या हेवन, डीटी हो या डेविल हो, यह पूछना है, है ना। और सबको पता चलेगा, सभी इस बात को जानते हैं कि अभी पुरानी दुनिया कैसी है ना, अच्छी है या बुरी है, है ना, डीटी है या या फिर डेविल वर्ल्ड है। तो ये सब पूछना है, तो आपे ही उनका अंतर्मन उनको जवाब देगा कि वो सुख में है या दुख में है। तो बाबा कहते हैं पहले यह बातें ख्याल में ख्याल में भी नहीं थी, अभी तुम समझते हो कि हम संगम पर हैं। जो कलयुग में है वह पतित नरकवासी है, फिर पावन बनना है। तब तो पुकारते हैं हे पतित पावन आओ, आकर हमको पावन बनाओ। यह भी समझाना है तुम्हारे पास कितने ढेर मनुष्य आते हैं, फिर भी कोटों में कोई निकलते हैं। मैं जो हूँ, जैसा हूँ, जो सिखलाता हूँ, उस पर कोई विरला ही चलता है। तो कितने भाग्यशाली हम बच्चे हैं, है ना। कोटों में कोई, कोई में भी कोई, क्योंकि बाबा ने कहा बाबा जो सिखलाता है वो कोई विरला ही उसको समझ कर फिर चलता है। तो हम बाबा के बच्चे बहुत भाग्यशाली है, कोटों में कोई है, है ना। तो प्रभात फेरी में भी यही दिखाओ कि हम इस पढ़ाई से स्वर्गवासी बन रहे हैं। सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, यह चक्र फिरता है ना। तुम्हारी बुद्धि में सारा चक्र है। फिर से तुम सुखधाम शांतिधाम के मालिक बनते हो। सुखधाम में दुख का नाम भी नहीं। अगर पूरा पढ़ेंगे नहीं तो पद भी कम पाएंगे। यह तो कॉमन बात है, इसीलिए बेहद की पढ़ाई पढ़कर बेहद का वर्षा ले लो। सिर्फ अपने को आत्मा समझ बेहद के बाप को याद करना है। बहुत मीठा बाबा है, उनका डायरेक्शन है कि देह सहित देह के सभी संबंध खलास कर दो, है ना। क्योंकि बाबा ने कहा सब विनाश होना है। किस बात की फिक्र और किस बात के बंधन में आत्मा फंसी हुई है ना। तो सबको भूलना है, केवल एक मीठा बाबा बहुत मीठा है, उसको याद करना है, उसके डायरेक्शन पर चलना है। बाकी किसी भी देहधारी या संबंधियों में फंसना नहीं है। बाबा ने कहा ये बंधन सब खलास कर दो। आत्मा तो अविनाशी है, अभी अभी शरीर लिया, अभी अभी छोड़ा, देरी थोड़े ही लगती है। इस समय तो दिन प्रतिदिन सब तमो प्रधान बनते जाते हैं। जब हम सतो प्रधान थे तो हम बड़ी आयु वाले थे और बहुत थोड़े थे, दूसरा कोई धर्म ही नहीं था। तुम्हारी आयु अभी के पुरुषार्थ से ही बढ़ती है। जितना याद करेंगे उतना तुम्हारी आयु बढ़ेगी। जब तुम सतो प्रधान थे तो तुम्हारी आयु बहुत बड़ी थी, फिर जितना नीचे उतरते गए तो आयु कम होती गई, है ना। आत्मा की एनर्जी जब सोलह कला संपूर्ण हो जाती है, संपूर्ण पवित्र बन जाती है आत्मा, तो आत्मा की आयु बढ़ जाती है ना, और आत्मा पावन बनती है बाबा की याद से। तो इतना पावन बन, सतो प्रधान बनना है तो बाबा कहते तुम्हारी आयु बढ़ जाएगी। फिर आत्मा तमो प्रधान है तो आत्मा की आयु भी आपे ही कम हो जाती है, इतना बल नहीं होता आत्मा में। तो बाबा ने कहा फिर तुम्हारी अभी आयु भी कम है। तो रजो में उतरे तो आयु कम, तमो में आए तो और कम, है ना। तो ये भी डिग्री वाइज है, सोलह कला संपूर्ण, चौदह कला संपूर्ण। तो ऐसे बाबा ने कहा सतो रजो तमो होते जाती है ना आत्माएं, क्वालिटी गिरती जाती है। तो जितना जितना गिरेंगे उतना उतना आयु कम होती जाती है। तो जैसे नार का मिसाल है, नार रहट कंगने डब्बे भरते हैं और खाली होते जाते हैं। नार कुएं से पानी निकालने का एक तरीका है, है ना। तो जैसे नार का मिसाल है, तो ऐसे डब्बे भरते हैं और खाली होते जाते हैं, कुएं में से भरते हैं और फिर खाली होते जाते हैं। तो यह भी बेहद का नार ना, नार है। तुम अभी भर रहे हो, अभी हम आत्मा को भर रहे हैं। बेहद का नार संगम का समय है, तो हम इस कुएं से, सागर से भरते जा रहे हैं अपनी आत्मा को ना। तो ऐसे भरते भरते पूरे भर जाएंगे, फिर धीरे धीरे खाली हो जाएंगे, है ना। जब पूरे भर जाएंगे आत्मा सतो प्रधान बन जाएगी, फिर धीरे धीरे आत्मा चक्र में आती है चौरासी जन्मों के, तो ऐसे खाली होती जाती है। तो इनकी भेंट बैटरी से भी की जाती है। अब जैसे बाबा ने वो नार का एग्जाम्पल दिया, ऐसे बाबा फिर बैटरी का भी देते हैं। अभी हम सतो प्रधान बनकर जाते हैं, फिर चौरासी जन्म लेते हैं। आधा कल्प के बाद रावण राज्य शुरू होता है द्वापर से, है ना। तो रावण राज्य में सबको कहेंगे नरकवासी है, पीछे जो आएंगे वह नरक में ही आएंगे ना, क्योंकि बाबा कहते हैं आत्माएं आती है अपने नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार, कर्मों अनुसार इस चक्र में आत्माएं आती है जन्म मरण में। तो बाबा ने कहा फिर पीछे जो आती है, माना द्वापर में जो आत्माएं जन्म लेती है द्वापर कलयुग में ना, तो उसमें फिर बाबा ने कहा वो जैसे नर्क में ही आ रहे हैं, नर्क में ही जन्म ले रहे हैं, नर्क में ही ना, नर्क में ही जन्म मरण में आ रहे हैं। तो पहले तुम स्वर्ग में जाते हो, यह बाप से भक्ति का फल मिलता है। समझा जाता है इसने बहुत भक्ति की है तब ज्ञान भी लेते हैं। यह सब राज तुमको बाप ने समझाया है, तुमको फिर दूसरों को समझाना है। मनुष्यों ने अनेक प्रकार के पाप ही पाप किए हैं। अब बाप आया है, तुमको ज्ञान दे रहे हैं। बाप जब आते हैं तभी आकर पढ़ाते हैं। इतना समय तो पता ही नहीं था। पाप आत्मा बनते ही गए हैं। पुण्य आत्मा कैसे बनते हैं, फिर आ फिर पाप आत्मा कैसे बनते हैं, कौन सतयुग के निवासी होते हैं, कौन कलयुग के निवासी होते हैं, कुछ भी पता नहीं था। अब बाप ने समझाया है, बाप को क्षमा भी कहते हैं। क्षमा पे परवाने फिदा होते हैं। तो बाप है क्षमा, हम है परवाने जो उस पर फिदा हो जाते हैं। तो उनमें लाइट भी है और माइट भी है। लाइट में आते हो अर्थात जगते हो तो माइट आ जाती है ना। हम परवाने लाइट में आते हैं और फिर जैसे जब लाइट में आते हैं तो माइट भी आ जाती है, माना पावर भी आ जाती है, तो तुम्हारी लाइफ भी बड़ी हो जाती है। तुमको वहां काल खा ना सके। कहाँ? सतयुग में। खुशी से एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हो, दुख की कोई बात नहीं। जैसे एक खेल हो जाता है, सर्प का मिसाल है, माना सतयुग में ये जैसे एक खेल है, शरीर छोड़ना और नया शरीर लेना। तो बाबा कहते हैं ये तो जैसे एक खेल हो जाता है, वहां कोई दुख नहीं होता। आत्मा जैसे सर्प का मिसाल बाबा ने दिया, एक खाल छोड़ दूसरा लेते हैं। तो तुमने सतयुग से लेकर कलयुग तक पाठ बजाया, यह बुद्धि में बैठ गया है। बाबा तुम्हारा बाप भी है, टीचर भी है, सदगुरु भी है। यह सिर्फ बच्चे ही नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार जानते हैं। पुनर्जन्म को भी तुमने समझा है कि तुम कितने जन्म लेते हो। ब्राह्मण धर्म में तुम कितने जन्म लेते हो। एक जन्म, कोई दो तीन जन्म भी लेते हैं ना। ब्राह्मण कुल के हम बनते हैं तो फिर उसमें भी जब हमारा पुरुषार्थ पूरा नहीं होता है तो आत्माएं शरीर छोड़ती हैं, फिर दोबारा ब्राह्मण जन्म में, ब्राह्मण कुल में आती हैं जन्म लेकर। तो ऐसे बाबा कहते हैं कि कोई ब्राह्मण जन्म में एक, कोई दो, कोई तीन ऐसे जन्म लेते हैं। तो समझो कोई शरीर छोड़ते हैं, वह संस्कार ब्राह्मण पने के ले जाते हैं। तो संस्कार ब्राह्मणपन के होने के कारण फिर भी सच्चे सच्चे ब्राह्मण कुल में आ जाएंगे। ब्राह्मण कुल की आत्माएं तो वृद्धि को पाती रहेंगी, है ना। तो जो आत्मा ब्राह्मण बाबा के बच्चे भी जब शरीर छोड़ते हैं तो फिर उनमें वो संस्कार तो होते हैं ज्ञान योग के, तो वो आत्मा फिर से जब जन्म लेती है तो फिर ब्राह्मण कुल में आ जाती है, है ना। तो ऐसे आत्माएं बाबा ने कहा वृद्धि को पाती ही रहेंगी। कई बाबा के बच्चे आ रहे हैं और कई नई आत्माएं आ रही हैं, तो ये आत्माएं आती रहेंगी, वृद्धि को पाती रहेंगी। ब्राह्मण कुल भी वृद्धि को पाता रहेगा। ब्राह्मण कुल के संस्कार तो ले जाते हैं ना, कुछ हिसाब किताब है तो दो तीन जन्म भी ले सकते हैं ना। हिसाब किताब होता है तो आत्मा एक शरीर छोड़ दोबारा लेती है। और फिर जैसे ब्राह्मण कुल के भी जो बाबा के बच्चे हैं तो उसमें भी उनका कुछ जो है हिसाब किताब की बात है ये। तो जितना जो हिसाब किताब रहता है तो आत्मा फिर शरीर छोड़ती है, फिर ब्राह्मण कुल में जन्म लेती है, फिर पाठ बजाती है, फिर कोई हिसाब किताब, सब हिसाब किताब की बात है ये। तो आत्मा का बाबा ही जानते हैं किसका कितना हिसाब किताब है। तो वैसे आत्मा फिर जन्म लेती है दोबारा ब्राह्मण कुल में, तो एक शरीर छोड़ दूसरा लेंगे। आत्मा ब्राह्मण कुल से दैवी कुल में जाएंगी। शरीर की तो बात नहीं, अब तुम बाप के बने हो, तुम ईश्वरीय संतान हो, फिर प्रजापिता ब्रह्मा की भी संतान हो। दूसरा तुम्हारा कोई संबंध है नहीं। बेहद के बाप का बनना कोई कम बात थोड़ी है। तुम सुखधाम के मालिक बन जाते हो। सिर्फ बड़े बाप को तुमने पहचान लिया है तो भी तुम्हारा बेड़ा पार हो जाएगा, है ना। तो ऐसे बाबा को जानने से हम सब आत्माओं का बेड़ा पार हो जाता है। फिर हिसाब किताब के ऊपर जो बाबा ने बताया उसको अच्छी रीति समझेंगे, है ना। हिसाब किताब रहता है तो आत्मा दोबारा फिर शरीर छोड़ फिर जन्म लेती है, फिर दोबारा स्कूल में आती है, फिर पुरुषार्थ करती है, तो वो हिसाब किताब के वजह से, है ना। तो ऐसे जब तक आत्मा पावन ना बन जाए तब तक ऐसे हिसाब किताब तो चुक्त करने होते हैं। तो इसीलिए फिर बाबा ने कहा फिर जब पावन बन जाते फिर दैवी कुल में आत्माएं चली जाती हैं। तो बाबा को जाना है तो सब आत्माओं का बेड़ा पार हो ही जाएगा ना। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग, नमस्ते, शुक्रिया बाबा। धारणा के लिए मुख्य सार है, पहला पॉइंट, अपने आप से पूछो कि पहला, हमें खुशी कहाँ तक रहती है। दूसरा, सर्वगुण संपन्न थे, अब श्रीमत पर फिर बनना है, यह निश्चय कहाँ तक है। तीसरा, हम सतो प्रधान कहाँ तक बने हैं। दिन रात सतो प्रधान पावन बनने की फिक्रात रहती है, है ना। तो आज अपने अंतर मन से ये सारे प्रश्न पूछने, क्योंकि आज बाबा ने कहा हिसाब किताब रह जाते हैं, अंतमति सो गति हो जाएगी, है ना। तो हिसाब किताब ये सब आत्मा पर अपना अंतर मन से चेकिंग करनी है, है ना। तो बाबा ने कहा अपने आप से पूछो, कौन से प्रश्न पूछने हैं। हम सदा खुशी खुश कहाँ तक रहते हैं, सर्वगुण संपन्न कहाँ तक बने हैं, श्रीमत पर कितना चलते हैं, कहाँ तक निश्चय है, सतो प्रधान कहाँ तक बने हैं, दिन रात पावन बनने की फिक्रात कहाँ तक रहती है, है ना। ये सब प्रश्न पूछने अपने आप से। दूसरा है, बेहद बाप के साथ विश्व की खिदमत सेवा करनी है, बेहद की पढ़ाई पढ़नी और पढ़ानी है। देह सहित जो भी बंधन है उन्हें बाप की याद से खलास कर देना है।
वरदान है मालिकपन की स्मृति द्वारा मन मना भव की स्थिति बनाने वाले मास्टर सर्वशक्तिवान भव। तो कैसे बनेंगे मास्टर सर्वशक्तिवान? मन मना भव की स्थिति, केवल एक बाबा को याद करना। तो बाबा कहते हैं सदा यह स्मृति इमर्ज रूप में रहे कि मैं आत्मा करावनहार हूँ, मालिक हूँ, विशेष आत्मा मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। तो इस मालिकपन की स्मृति से मन, बुद्धि और संस्कार अपने कंट्रोल में रहेंगे, है ना। मैं आत्मा हूँ और आत्मा करावनहार हूँ, मैं इन कर्मेंद्रियों से काम कराने वाली आत्मा हूँ। पर कौन सी आत्मा? विशेष आत्मा, मालिक हूँ इस इन सूक्ष्म और स्थूल कर्मेंद्रियों की मालिक, इन कर्मेंद्रियों से कर्म कराने वाली मैं आत्मा मालिक हूँ, मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। तो बाबा ने कहा जितना मालिकपन की स्मृति में रहेंगे कि ये मन, बुद्धि और संस्कार की मैं आत्मा मालिक, तो बाबा ने कहा ये तीनों को ही अपने कंट्रोल में कर सकेंगे। तो मैं अलग हूँ और मालिक हूँ, इस स्मृति से मन मनाभव की स्थिति सहज बन जाएगी। यही न्यारेपन का अभ्यास कर्मतीत बना देगा, है ना। तो मैं अलग हूँ, ये शरीर अलग है और इस शरीर सूक्ष्म और स्थूल कर्म इंद्रियों से कर्म कराने वाली मैं मालिक आत्मा मास्टर सर्वशक्तिवान, जिसका अपने मन, बुद्धि और संस्कारों पर पूरा कंट्रोल है। तो इस स्मृति से बाबा ने कहा मन मनाभव की स्थिति सहज हो जाएगी। और यही न्यारेपन का जो अभ्यास है यही कर्मतीत बना देगा ना। तो ऐसे अपने ऊपर फुल कंट्रोल रखने वाले मास्टर सर्वशक्तिवान। स्लोगन है ग्लानि व डिस्टरबेंस को सहन करना और समाना, अर्थात अपनी राजधानी निश्चित करना, है ना। तो ग्लानि और डिस्टरबेंस जो भी है उन सबको क्या करना है? सहन करना है और समा लेना है ना। लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, ऐसे नहीं लड़ाई झगड़ा करेंगे। बाबा ने कहा सहन करो और समा लो, है ना। तब बाबा ने कहा अपनी राजधानी निश्चित करना है। तो ऐसे बार कई बार सहन तो कर लेते हैं परंतु फिर औरों को बताते रहते हैं। तो सहन भी करना है और समाना भी है ना। तो आज का अव्यक्त मास का आज के दिन का पुरुषार्थ है जो पुरुषार्थ का पॉइंट है वो है अव्यक्ति साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव करो। साइलेंस अर्थात शांत स्वरूप आत्मा जब एकांत में रहती है तब मन बुद्धि की एकाग्रता का अनुभव होता है। उसी एकाग्रता से विशेष दो शक्तियां प्राप्त होती हैं, एक परखने की और दूसरी निर्णय करने की। यही दो विशेष शक्तियां व्यवहार और परमार्थ दोनों की सर्व समस्याओं को हल कर देती है। इससे सहज ही डबल लाइट फरिश्ता स्थिति बन जाती है, है ना। तो साइलेंस का बार बार साइलेंस में जाने का अभ्यास बढ़ाते जाना है, वो अनुभव करना है और फिर ऐसे बुद्धि को एकाग्र कर, करने का भी अभ्यास करते जाना है। तो इस साइलेंस में एकाग्रता की शक्ति जो हमारी बढ़ती है तो उससे परखने की और निर्णय करने की शक्ति बढ़ती है। उससे विशेष बाबा ने कहा व्यवहार और परमार्थ दोनों ही समस्याएं हल हो जाती है और फिर सहज ही डबल लाइट फरिश्ता स्थिति बन जाती है। हाँ, तो सारा दिन साइलेंस में रहेंगे, डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव करेंगे। अच्छा, omshanti.